चलो स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है how to prepare for theory subjects. ठीक है, आप हो सकता है बीकॉम फर्स्ट ईयर में होगे, सेकेंड ईयर में होगे, फाइनल ईयर में होगे, चाहे जो भी आप ईयर में हो, आप लोगों को थ्योरी सब्जेक्ट्स का तो सामना करना ही पड़ेगा। ठीक है, थ्योरी सब्जेक्ट्स में सबसे बड़ी दिक्कत यह आती है कि भाई एक तो है ना अफवाह फैली हुई है कि आपको है ना पाँच पाँच दस दस पन्ना लिखना है, ऐसा नहीं है। नहीं, आपका ऐसा कोई फिक्स्ड नंबर ऑफ पेजेस है ही नहीं कि आपको उतने ही पेज लिखने हैं। ठीक है, तो मैं आप लोगों को ये वीडियो बनाने के पीछे पर्पस यही है कि मैं आप लोगों को एक गाइडेंस दूं कि थ्योरी सब्जेक्ट के लिए आपको प्रिपेयर कैसे होना है। तो ये जो वीडियो है ना भाई, दो पार्ट्स में आएगा। पार्ट वन है अभी, इसका नेक्स्ट एपिसोड आएगा पार्ट टू में। तो मैं अभी आप लोगों को पार्ट वन में एक स्ट्रेटेजी के बारे में बताऊंगा और पार्ट टू में आप लोगों को किसके बारे में बताऊंगा कि समरी वगैरह कैसे बनानी है, पढ़ने बैठोगे तो क्या-क्या चीजें दिमाग में रखनी है उसके बारे में। मतलब अभी मैं ओवरव्यू की बात कर रहा हूं, उसके बाद मैं अंदर की बात करूंगा। ठीक है, तो ये जो है मैं बोल सकता हूं ये पार्ट वन है। पार्ट टू की बात अपन इसके बाद वाले वीडियो में करेंगे। ठीक है, देखो सबसे पहली बात, इस साल से बीकॉम फर्स्ट ईयर वाले लोगों का थोड़ा सा पैटर्न चेंज होने की बातचीत चल रही है। ठीक है, लेकिन सेकेंड ईयर और फाइनल ईयर वालों का पैटर्न में कोई चेंज नहीं होने वाला, ये कंफर्म है। तो मैं जो ये वीडियो बना रहा हूं ये इन जनरल ऐसे बच्चों के लिए बना रहा हूं जिसका पैटर्न चेंज नहीं होने वाला है, जो अभी ट्रेडिशनली चलते आ रहा है। तो सबसे पहली बात, आप लोगों को पता है कि आपका पेपर पांच यूनिट्स में डिवाइडेड है। आपका पेपर कितने यूनिट में डिवाइडेड है? पांच। एक, दो, तीन, चार और पांच। और हर यूनिट से आपको मालूम है कितने कितने मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। दो क्वेश्चन मिलेंगे किसमें, एक, एक यूनिट में, जिसमें से आपको कोई एक बनाना है, ऑप्शन में मिलेगा ना। तो अपने को करना क्या है, सबसे पहली बात, आपको कितने कितना टाइम मिलता है पेपर सॉल्व करने के लिए, ये बताओ। पेपर सॉल्व करने के लिए कितना टाइम मिलता है? टोटल मिलता है 180 मिनट। 180 मिनट। ये शायद हो सकता है कि जो मैं बताने जा रहा हूं आप लोगों ने इसके पहले कभी सुना होगा या सोचा होगा, या हो सकता है आप लोगों ने नहीं सुना या सोचा होगा। ठीक है, तो मेरी बात ध्यान से सुनो। मेरी बात सुन लोगे तो गारंटीड है आप अच्छे नंबर ला सकते हो। वो डिपेंड करता है कि आप मेरी बातों को कितना फॉलो करोगे। ठीक, तो 180 मिनट का आपका पेपर होगा, मतलब तीन घंटे का। तो 180 को आप डिवाइड कर दो पांच से, तो आएगा 36 मिनट। मतलब आपको एक क्वेश्चन के लिए मैक्सिमम टू मैक्सिमम कितना समय मिल रहा है?
Thirty six thirty six thirty six minute मिल रहा है। अब 36 मिनट को 36 मिनट मत मानो, आप इसको 35 मिनट मान लो। मैक्सिमम टाइम लिमिट जिसमें आपको अपना आंसर कंप्लीट करना है वो है 35 मिनट। मतलब आपको एक आंसर लिखने के लिए 35 मिनट से ज्यादा उस आंसर को नहीं देना है। क्या होता है, हमें ना इमोशंस में बह जाते हैं। जब पहला क्वेश्चन लिखते जाते हैं ना, तो पहला क्वेश्चन लिखते समय क्या होता है हमारे साथ, उसका आंसर हो सकता है आपने बहुत अच्छे से पढ़ा होगा, आता है, लिख रहे हो लिख रहे हो लिख रहे हो, पता चल रहा है एक घंटा बीस मिनट हो गया। तो भाई बाकी क्वेश्चन का समय खा गए आप, तो फिर बाकी में आप क्वालिटी पूरी गिरा दोगे। आप इसको बहुत अच्छे से लिखे, पंद्रह पेज लिख दिए, बीस पेज लिख दिए, आता था क्योंकि उसी को जब बुक खोलते थे तो वही क्वेश्चन दिखता था सामने, तो वैसे ही हम पढ़ रहे थे, तो ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से आ रहा था तो इसको लिख दिए पंद्रह पेज। भाई कितना भी लिखो आपको इसमें पंद्रह से ऊपर मिलेगा क्या? जो इसकी मार्किंग है उससे ज्यादा तो देगा नहीं नंबर, और पूरे में पूरा देते भी नहीं है, इसलिए आपको मैक्सिमम टू मैक्सिमम कितना नंबर देगा, बारह या तेरह नंबर मिलेगा ज्यादा से। वैसे भी थ्योरी सब्जेक्ट में ज्यादा नंबर आते नहीं है। मेरी बात समझ में आई? तो कोई भी क्वेश्चन को आपको एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंस नहीं देना है, और आपको कितना महत्व देना है किसी भी क्वेश्चन को, पैंतीस मिनट से ज्यादा समय आपको उसको देना नहीं है। अब दूसरी बात जो लोग जानते हैं या लोगों के मन में एक गलत भावना या गलत जानकारी है, बोल सकते हैं कि पांच पन्ना दस पन्ने का आंसर लिखना जरूरी है, ऐसा नहीं है। हर बच्चे की अपनी खुद की राइटिंग स्पीड होती है। कोई बच्चा की राइटिंग बड़ी होती है, किसी की छोटी होती है, किसी की मीडियम साइज की होती है, कोई छट्टा छट्टा करके लिखता है, जैसा हर बच्चे का अलग अलग लिखने का तरीका होता है। तो आप अपने आप को इवेलुएट करो, आप अपने आप को एनालाइज करो कि मैं 35 मिनट में कितना बड़ा आंसर लिख सकता हूं या लिख सकती हूं। आ रही बात समझ में? आप अपने आप को पहले इस हिसाब से सोचो। अब हो सकता है देव अगर देख रहा है तो देव को पता चला कि ये चार पन्ना लिख सकता है, चार पन्ना मतलब आगे पीछे करके आठ पेज, ठीक है। भूमिका देख रही है तो भूमिका का पता चल रहा है कि आगे पीछे करके तीन पन्ना लिख पा रही है। कृष्णा का पता चल रहा है दो ही पन्ना लिख पा रही है आगे पीछे, ठीक है। निकिता का बोल रहे तो निकिता आगे पीछे करके आठ पन्ना लिख डाली, मतलब सोलह पेज, ठीक है। कार्तिकेय एक पन्ने से ज्यादा नहीं लिख पा रहे। मेरा बोलने का मतलब ऐसा मैं किसी की तारीफ या बुराई नहीं कर रहा हूं, मेरा बोलने का मतलब है हर बच्चे की अपनी अपनी कैपेसिटी होती है लिखने की, डिपेंड करता है राइटिंग स्पीड, और डिपेंड करता है आप हिंदी मीडियम वाले हो कि इंग्लिश मीडियम वाले। इंग्लिश मीडियम वाला कुछ भी छर्रा फेंक लिख देता है, लेकिन <laughs> हिंदी मीडियम वाले को मात्रा वात्रा में थोड़ा सा स्पीड कंपेरेटिवली कम हो जाती है हिंदी मीडियम की इंग्लिश मीडियम वाले के कंपेरिजन में, है ना। तो आपको 35 मिनट में अपने आप को आकलन करना है, इवेलुएट करना है कि आप कितना पेज लिख सकते हो। ये कैसे पता चलेगा?
लिख कर देखना पड़ेगा अपने आप को टाइमर लगा के कि कितना पेज लिख पा रहे हो। exam जैसी सिचुएशन वैसा प्रेशर डाल के 35 मिनट में कितना लिख पा रहे हो पहले आप चेक कर लो, फिर आपके आंसर उतने ही बड़े रखना, उससे बड़ा रखोगे मतलब आप दूसरे क्वेश्चन का टाइम खाओगे। ठीक है? अब क्या होता है देखो, एक कैलकुलेशन बता रहा हूं छोटी सी, जिससे है ना बच्चे लोगों का नंबर कम क्यों आता है वो पता चल जाएगा। क्या हुआ कि आपने पहले क्वेश्चन दूसरे क्वेश्चन बहुत अच्छे से पढ़ा, पहले क्वेश्चन के आंसर को लिख दिया दस पेज, मतलब दस पेज मतलब आगे पीछे करके पांच पन्ना, ठीक है। अब इसको लिखने में आप लगा दिए एक घंटा, अब इसमें लिखने गए तो आप आठ पेज लिख पाए, इसमें लिखने बैठे तो आठ पेज लिख पाए, इसको लिख रहे थे छह पेज लिखे, मैडम पेपर खींच के भाग गई, मतलब टाइम खत्म हो गया मेरा बोलने का मतलब है ना। तो आप आखिरी वाला आंसर लिख पाए क्या? नहीं। अब आप बताओ, तीन चार आंसर लिखे, चार आंसर बराबर बराबर लिखे, लास्ट वाला तो आधा ही लिख पाए, शुरू का जो लिखे उसमें पहले वाला जो था उसको बहुत अच्छा लिखे, इमोशनल हो गए थे तो रो रो के लिखे आपने आंसर, और बाकी दूसरा और तीसरा लिख रहे थे तो उतना कुछ आपको इमोशन आया नहीं, चौथा वाला लेके चले गई मैडम, यहाँ पर फिर रोना आ गया। मेरा बोलने का मतलब ये कि आपने इक्वली सारे पेपर्स को नहीं बनाया, सारे क्वेश्चंस को नहीं बनाया। अब नंबर देने की जब बारी आएगी तो चलो सामने वाला खुश होकर अरे बहुत अच्छा आंसर लिखा करके बारह नंबर दे देगा। अब बाकी के क्वेश्चन आपके अच्छे थे नहीं, तो इसमें बारह मिलेगा क्या? आठ मिल गया मान लो, नौ मिल गया मान लो, दस मिल गया, चलो दस रखो, इसमें कितना मिलेगा? दस दे देगा, चार पांच छह, क्योंकि आधा लिखे थे ना। चलो इसमें आप सात नंबर लिखो, कितना मिला बताओ टोटल? इसमें तो मिलेगा ही नहीं क्योंकि आपने बनाया नहीं था। बत्तीस और सात कितना होता है? थर्टी नाइन। पास हो गए, ठीक है ना। नंबर, मेरी बात सुनो, पास हो गए, पच्चीस चाहिए पास होने के लिए, वो तो आप क्या करो दो दो पेज लिख के आ जाओ सब में तो भी पास हो जाओगे, पांच पंचे पच्चीस आ जाएगा। मेरा बोलने का मतलब है ज्यादा नंबर लाना है और अच्छे नंबर सिक्योर करना है तो उसका मैं स्ट्रेटेजी बता रहा हूं आप लोगों को। अब आपने एक आंसर छोड़ के आए हो तो आपको ओवरऑल कितने मार्क्स मिले? थर्टी नाइन। अब ऐसा मत करो ना, अब भाई ने कितने पेज लिखे पहले बताओ, दस आठ अट्ठारह, अट्ठारह और आठ कितना होता है? छब्बीस, छब्बीस और छह कितना होता है? बत्तीस पेज लिखा है। बत्तीस डिवाइड बाय पांच करो मतलब लगभग लगभग छह पेज आता है। बत्तीस को पांच से डिवाइड करो छह पेज आता है। मत लिखो आप दस दस पन्ना, आप है ना पांच पांच पेज लिखो ना, और सारे आंसर को अच्छे से लिखो क्वालिटी लगा के, पांच पांच पे सबको लिखो। आपको एवरेज बेसिस पे अगर नौ नौ नंबर भी मिलता है सारे में, अच्छे से लिखोगे तो कितना होता है? नौ पंचे। अब क्वांटिटी वाइज देखोगे तो आपने उतना ही लिखा, लेकिन क्वालिटी वाइज देखे आपने, भले आपका आंसर दो पेज का था लेकिन आपने जो पूछ रहे उसका जवाब दियो, काम की चीजें लिखी हो, कोई भी चीज फालतू झेलाए नहीं हो, तो देखो कम लिखने के बाद भी आपको नंबर ज्यादा मिला है। और वैसे भी अभी यूनिवर्सिटी में रूल हो गया कि आपको ज्यादा सप्लीमेंट्री मिलेगी नहीं, बोल देते पहले से ही कि ज्यादा एक्स्ट्रा सप्लीमेंट्री बहुत ज्यादा ही जरूरी होगी तभी देंगे, नहीं तो नहीं देंगे, ऐसे बोल देते पेपर में। आ रही बात समझ में? तो आपको कितने बड़े आंसर लिखने हैं? नहीं, जितना आप पैंतीस मिनट में लिख सकते हो।
वो डिपेंड करता है कि सामने वाला दो पेज भी लिख पाए और डिपेंड करता है कि पाँच पेज भी लिख ले। लेकिन आप जो भी आंसर लिखोगे आपका आंसर कंप्लीट होना चाहिए, कंप्लीट। जैसे एक क्वेश्चन आ गया, मैंने पिछली क्लास में आप लोगों को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भेजा था, एक आध क्वेश्चन अगर मैं बोलूं what do you mean by principle of marketing, ठीक है, उसके एडवांटेजेस क्या है, डिसएडवांटेजेस क्या है, तो एक क्वेश्चन मान लो तीन पार्ट में डिवाइडेड है। कितने पार्ट में डिवाइड है? तीन पार्ट में। अब तीन पार्ट में डिवाइड है ना क्वेश्चन, तो मतलब मान के चलो पांच पांच नंबर तीनों का है। अब आपको प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग लिख के आ गए, एडवांटेज लिखे, डिसएडवांटेज का आपने लिखा ही नहीं कुछ, या जो पूछ रहा था कुछ और लिख के आ गए, तो नंबर देगा सामने वाला नहीं। तीन पार्ट में डिवाइडेड तो बाकायदा तीनों पार्ट का आपको आंसर करना है अलग अलग, और दिखना चाहिए सामने वाले को हाँ तीन पार्ट में इसने आंसर दिया है। आ रही बात समझ में? तो आंसर लिखना कैसे है, क्या करना है, ये मैं आप लोगों को नेक्स्ट वाले पार्ट में इसके बारे में डील करूंगा, ठीक है। अभी मैं आप लोगों को एक ओवरव्यू दे रहा हूं, एक कैलकुलेशन बता रहा हूं कि भाई आपको कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, आपको क्या करना है, सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने, सारे, चाहे कुछ भी हो जाए। हाँ, हाँ, मैं क्या बोल रहा हूं, मैं अभी स्टार्ट करने के पहले ही मैं एक बात डिस्क्लेमर दे दिया था, मैं इन जनरल ऐसे पेपर्स की बात कर रहा हूं जिसमें पांच यूनिट में आता है, है ना, उनकी बात कर रहा हूं। अब आप लोगों का पेपर का पैटर्न चेंज है, जैसे आप ऑटोनॉमस college वाले हो तो आपके में पेपर पैटर्न चेंज आता है, जो फर्स्ट ईयर वाले इस साल उनकी पेपर के पैटर्न चेंज होने की बात चल रही है, तो आपको है ना मिलेगा तो 180 मिनट, तो आप अपने 180 मिनट को आपके पेपर के अकॉर्डिंग डिवाइड करो। अरे बात समझ में, मतलब आप एक नंबर के लिए आपको कितना मिनट समय देना है आप उसके हिसाब से डिसाइड करो। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप, आपका पेपर कितने नंबर का आएगा, अप्रोक्सीमेट कितने नंबर का आएगा, 75 नंबर का आएगा, और आपको समय कितना मिल रहा है 180, तो 75 डिवाइड बाय 180 करो, सॉरी 180 डिवाइड बाय 75 करो, कितना होता है, 180 डिवाइड बाय 75 कितना होता है, 2.4। 2.4 मल्टीप्लाई बाय 60 करता हूं तो ये आता है 144, 144 मिनट, सॉरी मिनट बोलता हूं, 144 सेकेंड। 144 सेकेंड डिवाइड बाय 60 करोगे तो 2.4 आता है। मतलब आपको है ना 144 सेकेंड, 144 सेकेंड को अगर मैं अच्छे से बोल के बताऊं तो 2 मिनट 24 सेकेंड, 2 मिनट 24 सेकेंड, मतलब 2 मिनट मान के चलो मोटा मोटी, 2 मिनट आपको एक नंबर के लिए आपको देना है अपना समय। एक नंबर का आंसर लिखोगे ना तो उसके लिए आपको 2 मिनट मिला है। अब आपका बोल रहे हो 8, कितने नंबर का क्वेश्चन आएगा, तो 8 इंटू 2 करो तो कितना होगा, 16 मिनट आपको उससे ज्यादा नहीं देना 8 नंबर के क्वेश्चन के लिए।
आ रही बात समझ में? तो ऐसे आप पर मिनट आप अपने पेपर को तोड़ लो टाइम वाइज और उसके हिसाब से आप काम करो। चार नंबर का क्वेश्चन आ गया बाय चांस तो चार दूनी आठ आठ मिनट से ज़्यादा आपको समय नहीं देना है। तो ऐसा समय आपने एलोकेट कर दिया ना कि भाई इस क्वेश्चन को मेरे को 35 मिनट के अंदर खत्म करना है, ये दिमाग में आप बात डाल लिए तो आपका दिमाग उसी अकॉर्डिंग ही काम करेगा। अगर आप बिना सोचे समझे आप लिखना चालू कर दिए ना भाई तो पहले क्वेश्चन में आपको एक घंटे से ज़्यादा भी लग जाता है। ऐसा हुआ है, मैक्सिमम लोगों के साथ ऐसी होता है कि पहला आंसर लिख रहे हैं, एक घंटे से ज़्यादा लग गया और दिख रहा है इधर चार और लिखना है। और पक्का बता रहा हूँ, वहाँ पे साइकोलॉजी ऐसी हो जाती कि बाकी में फिर क्वालिटी गिरा दोगे आप, क्योंकि पहले में आपने पूरा अपना आपने क्या लगा दिया, एफर्ट लगा दिया था। अपने को ऐसा नहीं करना है, सारे क्वेश्चंस को बराबर इक्वल इंपॉर्टेंस देना है, चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है। अब एक छोटी सी समस्या ये आती है बच्चे लोगों के सामने कि सर पेपर लिखने जाते हैं, शुरू को एक घंटे में हाथ ही नहीं चलता हमारा, हाथ नहीं चलता, हाथ दुखने लग जाता है। बाद का जो एक घंटा होता है उसमें हम बहुत सारा लिख देते हैं, और आखिरी का जो एक घंटा उसमें हमको कुछ भी लिखते, राइटिंग खराब हो जा रहती है हमारी। ये इस चीज का कारण है। आप लोग कोई जिम जाते हो? जिम गए हो कभी? नहीं जाते जिम? पीयूष जाते हो ना? वार्म अप नाम की चीज होती है, सुने हो? आप लोग क्या करते हो मालूम? exam रहता है ना, मुँह उठा के चले जाते हो पेपर देने। मेरा बोलने का मतलब ये है, आपको पेपर में जाके अल्टीमेटली करना क्या है, लिखना है, है ना। अब आप सिंगर को देखना, जब उसकी स्टेज में परफॉर्मेंस होती है तो सिंगर सिंग, गाना गाने के पहले थोड़ी देर रिहर्सल करता है, गाना गा गा के रिहर्सल करते हैं। वो यूट्यूब में गाना नहीं सुनते रहता कि मेरे को जाके गाना है तो मैं सुनूँगा और जाके गा दूँ। वो सुनने का काम नहीं करता, वो गा के प्रैक्टिस करता है और वही जाके गाता है। डांसर भी डांस करने की प्रैक्टिस करता है, यूट्यूब में डांसिंग वीडियो देख के नहीं जाता है, डांस करने की प्रैक्टिस करता है। क्रिकेटर लोगों का भी जब मैच होता है तो लोग दो तीन दिन पहले से प्रैक्टिस करने लग जाते हैं, मालूम है ना आप लोग। तो वैसे ही आपको क्या करना है, आपके exam में लिखना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, यूट्यूब वीडियो देखना है, रीड करना है। आपको अल्टीमेटली करना क्या है पेपर में जाके, आपके दिमाग में जो भरा हुआ है उसको रिकॉल करके लिखना है। तो वो काम आप पेपर के एक घंटे पहले करोगे घर पे, ठीक है। मान लो आपका पेपर जो भी अलग-अलग college का अलग-अलग टाइम रहता है, डिपेंड करता है ऑटोनॉमस है कि नॉन ऑटोनॉमस है। मान लो आपका पेपर 11 बजे फॉर एग्जांपल, आप 8 बजे से लेकर 9 बजे तक राइटिंग प्रैक्टिस करो, ये आपका वार्म अप है। लिखने से क्या होगा, आपके हाथ में ब्लड सर्कुलेशन चालू हो जाएगा लिखने से। तो बोलते हो ना शुरू के एक घंटे में लिखाता नहीं क्योंकि अपना हाथ जाम था, रात को सो के उठे, सवेरे सवेरे सो के उठे और हाथ में ब्लड सर्कुलेशन नहीं था, इसलिए हाथ चलता नहीं है। तो आप अगर ये एक घंटे में ये काम कर लोगे ना घर पे ही, तो आपका हाथ में ऑलरेडी क्या हो जाएगा, ब्लड सर्कुलेशन चालू हो जाएगा। तो लिखने जाओगे ना तो वो वाली समस्या आपके सामने नहीं आएगी।
कि आपका शुरू का एक घंटा खराब हो रहा है। आ रही बात समझ में? तो ये काम करना है। एक घंटा मैं क्यों गैप दे रहा हूँ? क्योंकि आपको घर से रेडी होके फिर college भी जाना रहेगा। किसी का घर दूर है, किसी का घर पास है, वो डिपेंड करता है है ना? तो आठ से नौ आपको ये काम करना ही है। पेपर अगर जल्दी होगा तो जल्दी उठ के करना है, लेकिन करना है, समय बचता है। राइटिंग भी खराब क्यों होती है? क्योंकि स्टार्टिंग में आपको लिखते नहीं बनता, तो वार्म अप में सब कवर हो जाएगा। अब अब आप लोग बोलते हो लास्ट के घंटे में आपका राइटिंग बिगड़ जाता है। क्यों होता है? क्योंकि आपके दिमाग में बात यह आ जाती है कि हम इतना सारा लिखना है और समय इतना कम बचा है। तो आपको मैंने प्रॉपरली मैनेज करने के लिए बोला, भाई हर क्वेश्चन को आपको इक्वली कितना टाइम दोगे? 35 मिनट से ज्यादा देना ही नहीं है। आपका आराम से step by step, step by step, step by step आपका क्वेश्चन खत्म होगा। घड़ी लेके जाओ, एनालॉग घड़ी लेके जाना, डिजिटल और, अ, स्मार्ट वॉच लेकर मत जाना, ठीक है। एनालॉग घड़ी अलाउड है, एनालॉग घड़ी में तो 35 मिनट पता चल जाता है ना। आप देखना, स्टार्ट हुआ आपका पेपर लिखना, 35 मिनट होने वाला है, आप तैयार कर लेना कि भाई मेरे को आंसर इस टाइम तक खत्म करना है, ठीक है। तो इससे आप सोच के देखो ना, स्टेप बाय स्टेप 35 मिनट में खत्म कर दिए तो अगला क्वेश्चन भी 35 मिनट में ही होगा। फिर ऐसे करते करते जब 35 35 35 करोगे तो 3 घंटे में तो होना ही है। और ये आजमाई हुई चीज है। आजमाई हुई चीज मतलब मैंने अपने ऊपर अप्लाई किया था। मैं एक exam दिया था अभी, exam का नाम नहीं लूंगा कौन सा exam था, लेकिन आपके ही यूनिवर्सिटी के, आपके ही college के exam मैंने दिए, ठीक है। वो भी ग्रेजुएशन exam था अब भी 6 महीने पहले, और मैंने अप्लाई किया तो मैंने कितने बड़े बड़े आंसर लिखे होंगे अंदाजा मेरी मालूम है, मैं 3 साल से टैब में लिख रहा हूं ना, मेरी राइटिंग पूरी खराब हो गई है कॉपी में। कॉपी में लिखने बैठता हूं ना, मेरा हाथ ऐसे ऐसे होता है, ऐसे टैब के, सच्ची बता रहा हूं, मेरे लिखने की आदत छूट गई है, टैब में लिखने की आदत हो गई है। तो exam में जाता हूं ना लिखने, मेरे हाथ नहीं चलता। मेरे आंसर ढाई ढाई पेज के थे बस, और मेरा परसेंट कितना बना मालूम है? मैं बी एड का नाम ले लेता हूं, मैंने बी एड किया है अभी, 73% बना है मेरा बी एड में, और ढाई ढाई पेज के आंसर, ढाई दूनी पांच, इतने बड़े बड़े आंसर थे बस मेरे। कोई कोई क्वेश्चन तो मैंने चार चार पेज के लिखे, मतलब आगे पीछे करके चार, मतलब 2 पेज। तो आपका आंसर कंप्लीट होना चाहिए, ना कि क्वांटिटी में कुछ भी लिख रहे हो, जो पूछ नहीं पूछा है वो भी लिख दिए, ऐसा नहीं करना। आपको आंसर अपना पूरा लिखना है और सारे क्वेश्चन को बराबर इंपॉर्टेंस देना है। अब 35 मिनट में आपने टारगेट बना लिया कि मेरा हर आंसर 4 से 5 या 5 से 6, जो भी आपके डिपेंड करता है कैपेसिटी लिखने की, उसके ऊपर रहेगा। तो आप यहाँ पर पहला क्वेश्चन 10 का लिखे थे, यहाँ पे 8 6, फिर दूसरा लिख ही नहीं पाए। आप लिखो ना, कम कम लिखो ना भाई पेज। आपने यहाँ पर 5-5 पन्ने भी लिखे, 5-5 पन्ने भी नहीं लिखे, चलो 3-3 पन्ने लिखे, तो आपने सारे क्वेश्चन को बराबर इंपॉर्टेंस दिया, तो सामने वाला नंबर भी देगा ना, लगभग लगभग सारे क्वेश्चन में आगे पीछे करके बराबर ही नंबर देगा। आई बात समझ में? तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। पहली चीज मैंने क्या बोला, टाइम मैनेजमेंट, टाइम मैनेजमेंट मतलब आपको हर क्वेश्चन को कितना मिनट देना है, 35 मिनट देना है। अगर आपका पेपर का पैटर्न चेंज आता है तो आप अपने जो टाइम है उसको आप पर नंबर के हिसाब से डिवाइड कर लो और मल्टीप्लाई करो कि कितने नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है, उसके हिसाब से टाइम आप सेट कर लो। उसके बाद दूसरा मैंने बताया कि exam के पहले आपको क्या करना है, वार्म अप करके जाना है। वार्म अप करने से आपका पेपर में वाला समस्या नहीं आएगा कि शुरू के एक घंटे में हाथ नहीं चला ये वाला, ठीक है, हाथ भी नहीं दुखेगा, आराम से आप कंफर्टेबल रहोगे बहुत ज्यादा, ठीक है। उसके बाद मैंने और क्या बताया आपको, जो भी लिखोगे काम की चीजें लिखना, फालतू चीजें मत लिखना पेपर में। फालतू चीजें लिख कर आओगे ना तो भाई चेक करने वाले का ध्यान कभी नहीं गया तो बात अलग है, और ध्यान चला गया तो दिक्कत वाली बात है, काट देगा नंबर। और जितना पूछा है उतना ही आंसर दो, फालतू इधर उधर लिखने का जरूरत नहीं। जैसे तीन क्वेश्चन तीन पार्ट में डिवाइडेड है तो तीन का आंसर लिखो, दो पार्ट में डिवाइडेड है तो दो का आंसर लिखो। अब नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि लिखना क्या है, कैसे लिखना है, आपका आंसर कितना बड़ा होना चाहिए, कितना बड़ा होना चाहिए तो डिपेंड करेगा आपके राइटिंग स्पीड के ऊपर, ठीक है। और कंटेंट क्या क्या आप लोगों को अपने आंसर में रखने हैं, जिससे चेक करने वाले को एक लगेगा कि हाँ भाई मैं एक अच्छे बच्चे का पेपर चेक कर रहा हूं। सब चीज चेक करने के वाले के ऊपर साइकोलॉजी एक प्ले करती है रोल अपना। साइकोलॉजी, साइकोलॉजी समझते हो ना भाई, सामने वाला आपको पर्सनली जानता नहीं है जो आपका पेपर चेक कर रहा है, तो पेपर चेक करने वाला के पास क्या जाएगा, आपका पेपर जाएगा। पेपर जैसे ही गया, ठीक है, पन्ना पलटाया, पहला पन्ने ही देख के सामने वाले का पता चल जाता है कि कितने पानी में है बच्चा। आ रही बात समझ में? तो आपका पेपर, तो वो, वो वाली बात सोच के देखो कि जब आप लोग भाई कभी भी लड़की या लड़के घर से जब निकलते हो तो ये सोच के निकलते हो ना कि मैं रेडी ऐसे होंगी या होऊंगा तो सामने वाले मेरे देखेंगे तो क्या सोचेंगे मेरे बारे में, ऐसा हर सबके दिमाग में आती है बात। तो वैसे ही पेपर जब आप लिखते हो तो पेपर लिखने के पहले भी आपके दिमाग में बात होनी चाहिए कि सामने वाला जब मेरा पेपर चेक करेगा तो क्या सोचेगा। एक बार आप अपने आप को टीचर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोच के देखो, कुछ भी लिख के आ जाओगे कचरा नंबर चाहिए फिर आपको, ऐसा नहीं है। प्रेजेंटेशन, कंटेंट, इसके ऊपर आप लोगों को काम करना है, तो ये मैं नेक्स्ट वाले पार्ट में कवर करूंगा, ठीक है। चलो अभी क्लास ओवर, फिर अपन नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं।